स्वागत है आप सभी का एग्जाम वॉरियर के यूट्यूब चैनल पर। आज की जो अपडेट मैं आपको देने वाला हूं वो आने वाली वैकेंसीज पर है, जो कि यहां पर कहा गया है जूनियर ऑफिस असिस्टेंट IT के 130 और जूनियर अकाउंटेंट के 22 पद एचआरटीसी में भरने वाले हैं। जो यहाँ पर चयन प्रक्रिया होगी वो हमीरपुर बोर्ड के अनुसार होगी और हमीरपुर बोर्ड के द्वारा ही यहाँ पर एग्जाम कंडक्ट करवाया जाएगा। यहाँ पर यह कहा गया है शिमला हिमाचल पथ परिवहन निगम जूनियर ऑफिस असिस्टेंट मतलब JOA IT के 130 पद भर रहे हैं। Himachal Pradesh कर्मचारी चयन आयोग हमीरपुर इन पदों के लिए लिखित परीक्षा लेगा। ये पद रोस्टर के हिसाब से विभिन्न विभागों के लिए आरक्षित रखे गए हैं। एचआरटीसी जूनियर अकाउंटेंट के 22 पदों पर भर्ती करेगा। यह सभी पद भर्ती एवं पदोन्नति नियमों के अनुसार भरे जाएंगे। JOA IT के पद को भरने के लिए आयोग जल्द ही लिखित परीक्षा की तारीख भी यहाँ पर तय करने वाला है और जो इस परीक्षा को उत्तीर्ण करेगा उनका टाइपिंग टेस्ट होगा, फिर साक्षात्कार होगा। जैसे कि आप सभी जानते हो डॉक्यूमेंटेशन की प्रक्रिया समाप्त नहीं हुई है, बस जो डॉक्यूमेंटेशन में मार्क्स जुड़ते थे वो प्रक्रिया समाप्त की गई है। बाकी यहाँ पर पद यहाँ बताए गए हैं किस वर्ग को कितने पद यहाँ पर मिलने वाले हैं। अगर यहाँ पर ओपन की बात करी जाए तो चौंतीस, ई डब्ल्यू एस में उन्नीस, फिर यहाँ पर अनारक्षित E W S W F F की बात कही जाए तो यहाँ पर दो पद रखे गए हैं। इसी प्रकार अनुसूचित जाति के लिए बाईस। इस प्रकार आप देख सकते हो कि किस कैटेगरी के लिए कितने पद यहाँ पर आपको देखने को मिलेंगे। काफ़ी जल्द ये भर्ती भी आपको देखने को मिलेगी। तो जो भी H P J I T की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए काफ़ी अच्छा स्टडी मटेरियल मैंने प्रोवाइड करवाया हुआ है। चैनल पर आपने विजिट करना है, H P J I T करके प्लेलिस्ट आपको मिलेगी। ऐसे टॉपिक मैंने करवाए हुए हैं जो डिफ़िकल्ट होते हैं लेकिन उन्हें आसान भाषा में आपके लिए मैंने समझाया हुआ है। जैसे नंबर कन्वर्जन हो गया या फिर लॉजिक गेट हो गए या लैंग्वेजेस से रिलेटेड आपके एमसीक्यूज़ हो गए, क्योंकि लैंग्वेजेस में ज़्यादातर अभ्यर्थी कंफ्यूज रहते हैं, उन्हें ये नहीं पता होता कि लैंग्वेजेस में क्या चीज़ पढ़नी चाहिए क्या नहीं पढ़नी चाहिए। एम एस ऑफिस जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक है JOA IT के लिए, वो भी करवाया हुआ है। तो इन सभी चीज़ों पर वीडियो मैंने बनाई है। बाकी आज से लेकर स्पेसिफिक मॉक टेस्ट की सीरीज़ आपके लिए मैंने शुरू की है, जो कि JOA IT post code नौ सौ पैंसठ के मद्देनज़र रखते हुए शुरू की गई है। तो उसे भी आप देख सकते हो, क्योंकि आने वाले जो भी JOA IT के एग्ज़ाम हैं उससे रिलेटेड ही क्वेश्चन आपको वहाँ पर मिलने वाले हैं। तो ये कुछ एक अपडेट थी। ऐसे ही डेली अपडेट्स के लिए अपने चैनल से जुड़े रहना है। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी नए अपडेट के साथ।